नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। राज्य में 2 सितंबर तक फिर से बारिश की संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि Bihar में एक बार फिर से मानसून कमजोर पड़ने जा रहा है, लेकिन बीते कुछ दिनों में राजधानी समेत Bihar के दक्षिण हिस्सों में हल्की-हल्की बारिश भी दर्ज की गई है। Bihar का उत्तरी भाग लगातार बारिश से घिरा हुआ है और अब 2 से 3 सितंबर के बीच भारी बारिश होने की आशंका जताई गई है, लेकिन उसके बाद कहा गया है कि बारिश Bihar में अब कमजोर पड़ जाएगा। क्या है बारिश का हाल, आइए बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार 2 सितंबर तक राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश तो 3 और 4 सितंबर को राज्य के अधिकतर हिस्सों में बारिश हो सकती है। आज राज्य के 1-2 हिस्सों में तेज बारिश भी हो सकती है। Bihar में मानसून फिर कमजोर पड़ने जा रहा है। अगले 5 दिनों तक प्रदेश में हल्की बारिश होगी, उसके बाद इसमें तेजी आने की उम्मीद कम जताई जा रही है। राज्य में सितंबर तक मानसून की बारिश होती है। फिलहाल मानसून की ट्रफ लाइन बीकानेर, अज-, अजमेर, छत्तीसगढ़ होते हुए विशाखापट्टनम तक गुजर रही है। इससे पूर्वी भारत के राज्यों में बारिश में कमी आने की उम्मीद है। हालांकि कुछ राज्यों पर स्थानीय कारणों से बारिश हो रही है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। patna मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी का कहना है कि मानसून के कमजोर पड़ने से बारिश में फिलहाल कमी आई है। आज पूर्णिया, अररिया और आसपास के जिलों में बारिश हो सकती है। क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार 2 सितंबर तक राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश और 3 और 4 सितंबर को राज्य के अधिकतर हिस्सों में बारिश हो सकती है। केंद्र के अनुसार आज राज्य के 1-2 हिस्सों में तेज बारिश जो कि 7 से 11 सेंटीमीटर तक हो सकती है। इसके लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके बाद अगले 4 सितंबर तक राज्य में मौसम के लिए कोई अलर्ट नहीं जारी किया गया है। मौसम विज्ञान विभाग की ओर से जा, जारी तत्कालीन अलर्ट के अनुसार patna, अरवल, जहानाबाद, नालंदा, बक्सर, भोजपुर, लखीसराय, जमुई, मुंगेर, कैमूर, शेखपुरा, बांका, भागलपुर, रोहतास, नवादा और कटिहार जिले के लिए कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो कोलकाता से जारी पूर्वानुमान में 3 सितंबर तक Bihar में मौसम के लिए कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है। हालांकि हर रोज राज्य के कुछ कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश के आसार जाहिर किए गए हैं। तो आपको बता दें कि Bihar राज्य में 4 सितंबर के बाद मानसून कमजोर पड़ जाएगा। हालांकि मानसून सितंबर माह तक रहता है, लेकिन बंगाल की खाड़ी में कम दबाव, कम दबाव होने के कारण और छत्तीसगढ़ में भी कम दबाव होने के कारण Bihar राज्य में मानसून कमजोर पड़ रहा है। हालांकि उत्तरी भाग में अभी भी काफी तेज गति से बारिश दर्ज की जा रही है, लेकिन पूर्वी और दक्षिणी हिस्सों में बारिश कमजोर पड़ रहा है।
तो अभी के लिए मौसम में बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।